नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की इक्कीस अप्रैल 2022। देख लेते हैं Indian Express के editorial Idea page से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। editorial पेज से दो आर्टिकल्स देखेंगे, एक तो Fuller Care, जिसके बारे में हम ऑलरेडी न्यूज़ में और एक्सप्लेन पेज पर डिस्कस कर चुके हैं कि अभी गुजरात के जामनगर में global centre for traditional medicine, WHO का जो global centre for traditional medicine है वो ओपन किया गया है, उसका फर्स्ट आउटलेट है ये मान के चलो आप, ठीक है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से इस आर्टिकल को देखेंगे कि हमारे यहाँ पर ट्रेडिशनल मेडिसिन की कितनी ज़्यादा प्रेवलेंस है और क्या रिस्क है साथ में एसोसिएटेड। दूसरा आर्टिकल हम देखेंगे दलित वुमेन हीरोज़ के बारे में कि जो दलित वुमेन जिनको इतना याद नहीं किया जाता है बट उनका हमारी हिस्ट्री में बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है, उनके बारे में हम जानेंगे। इसके आगे एक आर्टिकल हम देखेंगे इन ए फ्री फॉल, कि किस तरीके से स्टेट्स में फ्रीबीज बांटी जा रही हैं चुनाव के नाम पर, वोट बैंक के नाम पर, और उसका नुकसान इतना बड़ा हो सकता है कि एक सब नेशनल फिस्कल डिजास्टर का सामना करना पड़ सकता है हमें। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से हम समझेंगे इस आर्टिकल को। और ये वाला आर्टिकल है इंडियाज़ वीट अपॉर्चुनिटी, इस आर्टिकल को आपको खुद से करना है, ठीक है, क्योंकि एग्रीकल्चर से रिलेटेड बहुत सारे आर्टिकल्स हम डिस्कस कर चुके हैं, एक दो पॉइंट्स एडिशन होंगे वो आप खुद देखोगे यहाँ पे। तो चलिए सबसे पहले यही आर्टिकल देखेंगे फिस्कल डिजास्टर वाला, in a free fall. Article को लिखा है एन के सिंह जी ने। देखो एन के सिंह वो ही हैं जो फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन के चेयरमैन रहे। तो इनका ये कहना है कि इंडिया, जिसे हम कहते हैं यूनियन ऑफ स्टेट, तो इसमें यहाँ पर हम सवाल ये नहीं करते कि भाई होल्डिंग टुगेदर या कमिंग टुगेदर है, that means एक सेंट्रल गवर्नमेंट है और उसने सबको पकड़ रखा है, या फिर सारे स्टेट्स मिल करके फिर एक सेंट्रल गवर्नमेंट को कॉन्स्टिट्यूट करते हैं, जैसे कि स्विट्ज़रलैंड, यूएस यहाँ पे। तो बोला क्वेश्चन ये नहीं है, क्वेश्चन ये है कि हमारे देश का जो सिस्टम है उसमें हम यूनियन को बोलते हैं इनडिस्ट्रक्टिबल। इसका मतलब यूनियन जो है वो कहीं नहीं जाने वाला, ना टूटेगा ना कुछ और। पर हाँ, जो स्टेट्स हैं जो यूनियन को बना रहे हैं उनका कॉन्फ़िगरेशन टाइम टू टाइम हम चेंज कर सकते हैं। इसका मतलब स्टेट्स का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है अगर हम यूनियन की स्ट्रेंथ की बात करें, क्योंकि स्टेट्स का अगर रिफॉर्मेशन या रिकॉन्फ़िगरेशन किया जाए तो इसका मतलब क्या हो गया कि स्टेट्स की वायबिलिटी को देखते हुए वहाँ पर कोई चेंजेस लाए जा रहे हैं, चाहे फिर वो पॉलिटिकल वायबिलिटी हो, इकोनॉमिकल हो, चाहे और कोई इशू हो वहाँ पर, ठीक है। तो ओवरऑल एक सेंटर की स्ट्रेंथ की बात करें तो वो किसके हाथों में है? स्टेट्स के हाथ में। अब सवाल क्या है कि मैक्रो इकोनॉमिक्स की हम बात करें, हमारे देश की या हमारी इकोनॉमी की बात करें, तो वहाँ पर हमें सेंटर और स्टेट दोनों के पास में स्टेबिलिटी आनी ज़रूरी है। मैक्रो इकोनॉमी का मतलब जिसमें हम फिस्कल, फिस्कल के बारे में बात करते हैं, मॉनेटरी पॉलिसी के बारे में बात करते हैं, ओवरऑल जो ब्रॉडर प्रॉस्पेक्ट होता है एक पूरे कंट्री की इकोनॉमी का, उन सब की हम बात करते हैं। तो वहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट के जो भी अकाउंट्स हैं वो भी बैलेंस्ड मैनर में चलने चाहिए, तो स्टेट्स के भी बैलेंस में चलने चाहिए। ऐसा नहीं कि कहीं पर आप केवल सेंट्रल गवर्नमेंट पर तो ध्यान दे लो पूरा, बट स्टेट्स जो हैं वो बर्बाद होते चले जाएं, तो वहाँ पर फिर बाद में सेंट्रल गवर्नमेंट का बैलेंस है ना वो भी बिगड़ जाएगा। ठीक है, तो राइटर ये बोल रहे हैं कि फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन का चेयरमैन मैं रहा और हम लोगों ने जितना भी फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन की जो रिपोर्ट तैयार की रिकमेंडेशन के तौर पे, जो कि 2021 से 2025 तक अभी इंप्लीमेंट हो रही है, तो वॉल्यूम फोर्थ हमने एक्सक्लूसिवली डेडिकेट किया स्टेट्स को कि कैसे स्टेट्स को अपनी खुद की जो डेफिसिट्स हैं या जो डेट्स हैं या फिर जो मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी है उसको कैसे मेंटेन किया जा सकता है। मतलब ये कि सरकार के पास में आ आमदनी कितनी हो रही है, खर्चा कितना किया जा रहा है, उसमें कितना बैलेंस है, कर्जा कितना चल रहा है स्टेट गवर्नमेंट्स पे, और जो ओवरऑल अगर उस स्टेट की जीडीपी है जिसको हम जीएसडीपी बोलते हैं वो किस तरीके से किस ट्रेजेक्ट्री पे चल रही है, तो उसके लिए हमने पूरा एक स्टेट एक स्टेटमेंट क्रिएट किया है प्रॉपर। देखो होता क्या है कि ज़्यादातर जो स्टेट्स में जो भी लेन देन या बातचीत होती है, ठीक है, वहाँ पर पॉलिटिकल डायलॉग ज़्यादा होता है इकोनॉमिक डायलॉग की बजाय, क्योंकि वोट बैंक की बात आती है, फ्री बीज बांटे जाते हैं, पॉपुलिस्ट पॉलिसीज़ पे काम किया जाता है, इस तरीके के सिस्टम तैयार किए जाते हैं जिससे कि लोग खुश हो जाएं और लोग खुश होकर के वोट दे दें, बस इससे ज़्यादा दिमाग नहीं लगाया जाता। तो यहाँ पर हमारे सामने एक कॉन्सेप्ट आता है that is merit goods and public goods. देखिए मेरिट गुड्स तो वो हैं जो बेसिक नीड्स को फुलफिल करते हैं, वो तो ज़रूरी है देने, जैसे कि आप एजुकेशन दे रहे हो, ठीक है, हेल्थ इम्प्रूव करने की बात करते हो, रोटी कपड़ा मकान स्वास्थ्य शिक्षा, ये चार पांच बेसिक हमारी बेसिक नीड्स है। पर सवाल ये है कि बेसिक नीड्स भी एक लिमिट तक ही दी जानी चाहिए। ऐसा नहीं कि हर चीज़ में अगर आप फ्री में हर कुछ डिस्ट्रीब्यूट करने लग गए तो फिर बाद में आपकी आमदनी से ज़्यादा अगर आपने खर्चा कर दिया तो फिर बर्बादी का कारण बन जाएगा फिर वो, जो कि कहीं ना कहीं डिज़ायरेबल नहीं है। पर पेंडेमिक के टाइम पे जो परिस्थितियाँ थी उस टाइम पे गवर्नमेंट को एक लीडर के तौर पे इमर्ज होकर के आना था और पैसा खर्च करने की ज़रूरत थी, और जिसमें एजुकेशन, हेल्थ और फूड इनटेक इन सब की बात करें तो वहाँ पर गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से रोल प्ले किया, वो कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर सवाल ये आ जाता है कि ये जो फ्रीबीज़ हैं ये लंबे समय तक लगातार दिया जाए और इन्हीं के नाम पर कंपटीशन होने लग जाए पॉलिटिकल पार्टीज़ में कि देखिए सबसे ज़्यादा सस्ती चीज़ कौन देता है, तो बोलो नुकसान फिर ओवरऑल इकोनॉमी को उठाना पड़ता है। इसका नुकसान फिर केवल इकोनॉमी नहीं, फिर लाइफ की क्वालिटी पर भी आता है और सोशो इकोनॉमिक जो सिस्टम हमारा मैनेज होता है धीरे धीरे वो भी बिगड़ जाता है। ठीक है, तो हमें higher rates of economic growth को अगर अचीव करना है, हम चाहते हैं कि हमारे देश में हमारी हमारी इकोनॉमी जो है वो अच्छे से आगे बढ़े और प्रॉस्पेरिटी की तरफ जाएं, हम एफिशिएंटली काम करें जिसमें इनपुट कम इनपुट पर भी अच्छा खासा आउटपुट हमें मिले, तो उसके लिए हमें हमारी जो ये बैड प्रैक्टिसेस है ना इनको छोड़नी पड़ेगी। तो इसके लिए देखो राइटर जो हैं वो सात रीजन्स हाईलाइट कर रहे हैं कि क्यों हमें फ्री बीज को या फिर ये जो गवर्नमेंट के जो तरीके हैं ना अपने फ्री में पैसे बांटने के या जो पैसा खर्च करने का, उसको करेक्ट करने की क्यों ज़रूरत है।
फर्स्ट तो ये कि फ्रीबीज बेसिकली क्या होती हैं। आप मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी की बात करते हो कि जहां पर आपका रेवेन्यू और कैपिटल रिसिप्ट कितना है, रेवेन्यू और कैपिटल एक्सपेंडिचर कितना है, उसका आप बैलेंस बनाते हो, उसी को आप फिस्कल सरप्लस या फिस्कल डेफिसिट बोलते हो और उसी के लिए आप पॉलिसी बनाते हो, that is known as fiscal policy. तो फिस्कल पॉलिसी में आप टारगेट करते हो मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी कि भाई इकोनॉमी में डिस्ट्रप्शंस ना आए और ग्रोथ की तरफ हम आगे बढ़ें। पर अगर आप फ्रीबीज बांटोगे, इसका मतलब क्या हो गया कि कहीं ना कहीं से आप ऑलरेडी जो स्कीम्स चल रही हैं उन स्कीम्स का पैसा निकालोगे और उन स्कीम्स का जो बजटरी एलोकेशन होना चाहिए उसका पैसा निकाल करके आप फ्रीबीज के तौर पे फ्री में उनसे बांट दोगे जो भी जनता है उनके बीच में, किस लिए कि बस आपको वोट मिल जाए। तो ओवरऑल अगर देखें तो फ्रीबीज की जो पॉलिटिक्स है ये एक्सपेंडिचर प्रायोरिटीज़ को बिगाड़ देगी कि नहीं, कि भाई हमें एजुकेशन पे इतना पैसा खर्च करना है, फूड पे इतना करना है, वो सारी चीज़ें जिन पर पार्लियामेंट में अच्छे से डिबेट होता है, डिस्कशन होता है, जिनमें पार्लियामेंट के थ्रू एलोकेशन करवाए जाते हैं, उन चीज़ों को तो आप साइड में रख देते हो, बस ये देखते हो कि वापस हम सत्ता में कैसे आ जाएं, उसके लिए आप फ्रीबीज बांट देते हो। और बांटने के लिए आप क्या करते हो, जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग स्कीम्स हैं उनकी फंडिंग को रिड्यूस करना पड़ता है। तो ओवरऑल आप देखो कि इस तरीके से फिस्कल सस्टेनेबिलिटी की तरफ हम क्या बढ़ रहे हैं, बिल्कुल भी नहीं। आज हमारे बहुत सारे ऐसे ऐसे स्टेट्स हैं जिन पर कर्जे का इतना ज़्यादा लोड है कि बस काउंट ही मत करो। जैसे कि पंजाब का यहाँ पर एग्जांपल दिया हुआ है कि पंजाब में अभी रिसेंट इलेक्शन हुए हैं, तो वहाँ पर फ्रीबीज़ की कॉस्टिंग अगर देखी जाए ना तो लगभग सत्रह हज़ार करोड़ रुपए का खर्चा गवर्नमेंट को झेलना पड़ेगा। तो आप देख के चलो कि इससे कितना ज़्यादा वहाँ पर प्रॉब्लम आएगी पंजाब में, क्योंकि पंजाब पर ऑलरेडी जो कर्जा है, एक तो स्टेट की जीडीपी जिसको जीएसडीपी बोलते हैं, तो आप देख लो कि स्टेट की जीएसडीपी के कंपैरिजन में वहाँ पर पंजाब पर कर्जा कितना है, 53.3%। अब आप खुद देख लो कि जितनी गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस होती है उसमें से 50% तो कर्जा कर्जा ले रखा है पंजाब ने। इसके आगे आप देख लो कि ये जो प्रोडक्टिव मैनर में सत्रह हज़ार करोड़ रुपए यूज़ हो सकते थे उनको आपने फ्रीबीज की तरह यूज़ किया, तो नुकसान क्या है, जो आपकी जीएसडीपी है उस पर भी इम्पैक्ट आएगा लगभग तीन परसेंट का। तो ओवरऑल क्या हो गया कि एक तो इन पैसे को आप प्रोडक्टिवली यूज़ कर सकते थे और एक आपने फ्री में ही मतलब एक तरीके से फ्लो कर दिया, तो ऐसे में नुकसान हुआ कि नहीं उस स्टेट की जीडीपी को। और ओवरऑल अगर देखें तो स्टेट की जीडीपी को नहीं, ये पूरे देश की जीडीपी को फिर बाद में इम्पैक्ट भी करता है। तो पहला तो ये हो गया। दूसरा जो इशू है that is कि एक्सपेंडिचर प्रायोरिटीज़ में डिस्टोर्शन आ जाता है कि आपने अगर अपनी मान लो कोई भी स्कीम पहले लॉन्च की है और स्कीम में टारगेट ये था कि हाँ जी आपको लोन प्रोवाइड करना है जो भी स्ट्रीट वेंडर्स हैं उनको, पर पता पड़ा कि गवर्नमेंट ने अचानक से पेंशन स्कीम में कुछ चेंजेस कर दिए। जैसे राजस्थान का भी रिसेंट एग्जांपल यहाँ पर पिक किया जा रहा है कि राजस्थान गवर्नमेंट ने ओल्ड पेंशन स्कीम को रिवाइवल देने की बात कही, तो ये बोला रेट्रोस्पेक्टिव कदम है, ये बिल्कुल रिग्रेसिव कदम है जो कि इकोनॉमी के लिए बहुत ज़्यादा डेंट क्रिएट कर देगा। क्योंकि होता क्या है कि जब आप पैसे को वहाँ पर पेंशन के तौर पे दोगे तो उस केस में आप कहीं ना कहीं जो पैसा ऑलरेडी प्रोडक्टिविटी में यूज़ कर सकते थे उस पैसे को आप डाइवर्ट कर रहे हो। यहाँ पर एक सिंपल सा केस वही राजस्थान वाला कि अगर आप जिन जो लोग गवर्नमेंट रिटायर होने वाले गवर्नमेंट ऑफ गवर्नमेंट सर्वेंट होंगे उनको आप जब पेंशन दोगे तो आप केवल पूरे स्टेट की सिक्स परसेंट पॉपुलेशन को बेनिफिट दोगे, पर नुकसान कितना हो जाएगा, जितना टैक्स और नॉन टैक्स रेवेन्यू कलेक्ट होता है ना स्टेट गवर्नमेंट को, उसका 56% तो केवल इस पेंशन में लग जाएगा, जो कि कोई प्रोडक्टिव काम प्रोडक्टिविटी में कहीं ना कहीं काम आ सकता था, कुछ इन्वेस्टमेंट में, कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर में, कुछ बेसिक कम्युनिटीज़ को डेवलप करने में, कुछ जॉब अपॉर्चुनिटीज़ को क्रिएट करने में। तो ये इस तरीके से क्या होता है कि आप रेवेन्यू को जहां सही तरीके से यूज़ किया जा सकता था उसको आपने साइड में ले गए और कुछ और ही पर्पज़ आपने फुलफिल कर लिया। तो ये क्या है, फ्रॉड है। फ्रॉड का मतलब कि इससे रिजल्ट कोई फेवरेबल नहीं आने वाले हैं। ये प्रिंसिपली भी ठीक नहीं है। क्यों? क्योंकि इक्विटी नहीं आएगी। केवल 6% पॉपुलेशन को आप बेनिफिट देने के लिए आप 56% रेवेन्यू को कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हो या फिर उधर डाइवर्ट कर रहे हो, तो इनइक्वालिटी तो डेफिनेटली, मतलब समता आई कहाँ पर, जहाँ पर आपको ज़रूरत है कि आप डिसेबल्ड की बेनिफिट कर सकते थे, जो मार्जिनलाइज सेक्शन है उनके लिए कुछ और कर सकते थे, कोई प्रोडक्टिव काम कर सकते थे, कोई ट्रेनिंग ट्रेनिंग सिस्टम शुरू कर सकते थे जिस पैसे का यूज़ करके, वो पैसा आपने छः परसेंट जनता के लिए आपने डाइवर्ट कर दिया। और मॉरली भी ये चीज़ बोले ठीक नहीं है। तो दूसरा कंसर्न आ गया कि आपकी एक्सपेंडिचर प्रायोरिटीज़ हैं वो डिस्टॉर्ट हो जाती हैं। तीसरा इशू यहाँ पर बता रहे हैं कि इंटरजनरेशनल इक्विटी आप नहीं ले आ पाओगे, क्योंकि सीधी सी बात है कि छः परसेंट लोग जो गवर्नमेंट जॉब में हैं वो अगर रिटायर होकर के जाते हैं, ठीक है, तो उस केस में आप ये बताओ वो पैसा जो खर्च किया जा रहा है वो तो केवल छः परसेंट लोगों के और उन छः परसेंट लोगों के ही बच्चे या फिर उनके आने वाली जनरेशन उनके लिए बेनिफिशियल हो पाएगी, बाकी लोगों के लिए तो कितनी प्रॉब्लम हो जाएगी। तो आप बताओ सोशल इनइक्वालिटीज़ बढ़ेगी कि नहीं, कि छः परसेंट जनता एक तरफ और चौरानवे परसेंट जनता एक तरफ। दूसरा, अगर पंजाब वाला सेगमेंट भी हम उठा करके देखें तो आप अगर फ्रीबीज देना चाह रहे हो तो वहाँ पर जो लोग एलिजिबल नहीं है और जो लोग एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ का या फिर जो फ्रीबीज देने की बात की जा रही है, वो अपने आप को फिर इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स में ले जाते हैं कि भाई हमें तो एक्सेसिबिलिटी है ही नहीं, पता नहीं हम कई बार आते हैं ना इश्यूज कि भाई आधार कार्ड के बेसिस पे फैसिलिटी दी जा रही है मान लो, ठीक है, तो उस केस में जिन लोगों के पास आधार कार्ड है पर उसमें मोबाइल नंबर अटैच नहीं है तो कितनी प्रॉब्लम आती है, तो वहाँ पर वो भी प्रॉब्लम आ जाती है। तो एक्सपेंडिचर प्रायोरिटीज़ होनी चाहिए ग्रोथ को एनहेंस करने वाली, ना कि ग्रोथ को डिसरप्ट करने वाली। सोशल इक्वालिटीज़ को प्रमोट करने वाली होनी चाहिए, ना कि इनइक्वालिटीज़ को प्रमोट करने वाली। चौथा जो कंसर्न है वो ये कि आप जिस तरीके से ये फ्रीबीज बांटते हो तो ये एक तरीके से आप एनवायरनमेंट को कॉम्प्रोमाइज़ करने का काम करते हो। जैसे पावर सेक्टर में आप देखो कि सब्सिडी दी जाती है तो उस केस में कितना ज़्यादा नुकसान होता है। पहली चीज़ तो आप कोयला जलाते हो, कोयला जला करके इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हो और फिर उस इलेक्ट्रिसिटी को फालतू वेस्टेज ज़्यादा कर देते हो, तो आप देखो दोनों तरफ से प्रोडक्शन में भी नुकसान हो गया, कंजम्पशन में भी नुकसान हो गया, तो एनवायरनमेंट का भी लॉस बहुत ज़्यादा होता है जब फ्रीबीज़ की बात करें। या फिर आप देखो कि जब एक फार्मर को अगर बिजली बाद में चाहे आप उनको कॉम्पनसेट कर दो दूसरे तरीके से कैश ट्रांसफ़र के बेसिस पे, बट एक बार अगर आप बिजली फार्मर के पूरी की पूरी जितना बिल बनता है बिना सब्सिडी के आप ऐसे कैसे उनको बिल डिलीवर करो, तो वो जब बटन दबाएंगे ना मोटर का, तो उसके पहले दस बार सोचेंगे कि हाँ जी मेरे को कितनी ज़रूरत है, उतना ही मुझे उतना ही मुझे पानी निकालना है, उतनी ही मुझे मोटर चलानी है। फिर उसके बाद में आपको सब्सिडी या जो भी बेनिफिट देने कैश ट्रांसफ़र के तौर पे दो, उससे क्या फ़ायदा होगा कि भाई सौ बार सोचना पड़ेगा। जैसे आप अपने घरों में इलेक्ट्रिसिटी बिल पे करते हो तो आपको भी तो पता रहता है ना कि हाँ जी मैं रूम से बाहर निकलूँ तो फ़ैन और लाइट ऑफ कर दूँ। एग्जैक्टली वही चीज़, क्योंकि आपको पता है बिल आएगा, तो वही चीज़ वहाँ पर होनी चाहिए। तो बोला फ्री पावर देना भी बहुत बड़ा नुकसान वाला काम है, ठीक है। चाहे फिर वो प्रोडक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से देख लो तो आपने एनवायरनमेंट को कॉम्प्रोमाइज़ कर दिया, और आप कंजम्पशन की बात करो तो पानी आपने एक्सेस में यूज़ कर लिया। ये तो एक छोटा सा एग्जांपल है, फर्टिलाइजर सब्सिडी भी आप ऐसे अप्लाई कर सकते हो। तो क्या इस तरीके से हम सस्टेनेबल ग्रोथ अचीव कर पाएंगे? क्या सस्टेनेबल गोल जो हैं, एस डी जी जो हम दो हज़ार तीस तक अचीव करना चाह रहे हैं, यूनाइटेड नेशन के अंडर में जो हमने गोल डिसाइड किया है, हमने हमने खुद ने साइन किए हैं वो एग्रीमेंट्स, वो जो एस डी जी गोल को अचीव करने का जो टारगेट है, तो क्या हम अचीव कर पाएंगे? इसकी बजाय अगर वो पैसा रिन्यूएबल एनर्जी में लगाया जाए, फ्री में पावर देने की बजाय efficient public transport system develop किया जाए, तो क्या यह आज के टाइम पे जो ऑयल क्राइसिस आ रहा है वो आता इतना? तो ऐसे में फ्रीबीज की बजाय प्रोडक्टिविटी की तरफ ज़्यादा जाने की ज़रूरत है। फिफ्थ जो इशू बताया जा रहा है वो एग्रीकल्चरल प्रायोरिटीज़ में भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। वही चीज़ फर्टिलाइज़र वाली बात आ गई कि कहाँ पर जो डीएपी की ज़रूरत है, कहाँ पर आपको पोटाश की, कहाँ पर सल्फर की ज़रूरत है, वहाँ पर भी फार्मर्स को सस्ता यूरिया मिल जाता है तो यूरिया ही डालते हैं, जबकि यूरिया नाइट्रोजन को प्रोवाइड कराने का काम करता है ओवरऑल अगर देखें तो। इसके साथ में पावर फ्री होने की वजह से ये मैं आपको बता ही चुका हूँ ग्राउंड वाटर कितना ज़्यादा डिप्लीट हो चुका है, इसको भी हमें ध्यान रखना होगा। इसके अलावा जो फ्री कंजम्पशन के लिए गुड्स दिए जाते हैं या रिसोर्सेज दिए जाते हैं वो भी फिर बाद में एनवायरमेंटली और लॉन्ग टर्म में सस्टेनेबल नहीं रहने वाले हैं। एक इंडिविजुअल को आप फ्री में खाना दो, देखो आप खुद देखो कि कितना डिफरेंस है। फ्री में खाना दो और एक इंडिविजुअल दूसरा इंडिविजुअल हो, उसको आपने एजुकेशन दे करके अच्छा खासा पढ़ा लिखा करके उसको तैयार कर दिया कि जी अब आप जॉब करने के लायक हो, तो खाना तो आप एक बार दे सकते हो, ठीक है, जबकि जॉब करने वाला बंदा ज़िंदगी भर काम कमा करके अपना काम करके अपना पेट भर सकता है। तो दोनों में ये डिफरेंस बहुत ज़्यादा है। छठा कंसर्न ये है कि यहाँ पर जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की अगर बात करें तो वो भी फिर बाद में कॉम्पिटिटिव नहीं रहता। भाई सीधी सी बात है, जब फ्रीबीज ही मिलने लग गए तो फ्रीबीज तो भाई पुअर क्वालिटी के बनेंगे। भाई लोगों को अगर सस्ते में अनाज मिलता है तो कौन सा अच्छी क्वालिटी का देती है सरकार, ये तो पता ही है ना सबको कि क्या क्वालिटी के गेहूं क्या क्वालिटी के चावल मिलते हैं। तो उस केस में अगर हम देखें तो फिर मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट भी आप अगर इसी तरीके से फ्री में देने लग जाओगे या फिर आप देखोगे कि फ्री में ही मिलने लग गया तो कौन कॉम्पीट करेगा फिर? फिर तो सरकारी एजेंसीज ही प्रोडक्शन करेगी, सरकारी एजेंसीज ही काम करेंगी और सरकार ही उनको बांटती रहेगी फ्री में। तो ये तो एग्जैक्टली वही काम हो गया जो नाइनटीन नाइन्टीज़ से पहले हुआ करता था कि गवर्नमेंट का ही रोल मेन हुआ करता था। तो ऐसे में जो हमारी जो एफिशिएंसी है, हमारी जो इंफ्रास्ट्रक्चरल कॉम्पिटिटिवनेस है, वो कहीं ना कहीं वीक पड़ जाएगी। तो ऐसे में जो पैसा हम फ्रीबीज पे खर्च कर रहे हैं उसकी बजाय हमें खर्च करना चाहिए हमारे मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को एफिशिएंट बनाने में। चलो इसी के साथ सातवां सेगमेंट जो कि इन सबको सम अप करने का है वो ये कि भाई 1991 में तो पूरा देश बर्बाद होने के कगार पे आ गया था, पर आज अगर परिस्थिति देखी जाए तो क्या हम एक एक स्टेट को बर्बाद होते हुए नहीं देख रहे हैं? जिस तरीके से 53% से भी ज़्यादा उनकी जीडीपी से ज़्यादा उनके ऊपर कर्जा बन, बन के बैठा है, तो इसका मतलब बर्बादी के कगार पर वो स्टेट्स चल रहे हैं लगातार। तो केवल अब स्टेट्स को क्लासीफाई करने का की दूरी है कि जी हाँ कौन सा स्टेट बैंकरप्ट होने वाला है, कौन सा हो गया और कौन सा बचा है, ठीक है। तो ऐसे में इसके इस तरीके से अगर फ्रीबीज पे चलते रहे तो सब नेशनल बैंक्रप्सी आ जाएगी। मतलब पूरा देश तो पता नहीं बर्बाद होगा कि नहीं, इम्पैक्ट डेफिनेटली उसको देखना पड़ेगा पूरे देश की इकोनॉमी को, पर हाँ स्टेट जो है वो अपनी तरफ से पूरी ताबड़तोड़ मेहनत कर रहे हैं कि कैसे भी करके हम बर्बाद हो जाएं, ठीक है। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो एन के सिंह जी का ये कहना है कि ये जो रेस है ना बॉटम की तरफ जाने वाली है, बिजनेस और मार्केट को बिल्कुल बर्बाद करने वाली है। तो इस केस में सही तरीके से काम करने की ज़रूरत है, आपको सही तरीके से टैक्सेस रेगुलेट करने की ज़रूरत है, एक्सपेंडिचर भी आपको वेल मैनर में, फोकस्ड मैनर में करने की ज़रूरत है, एफिशिएंसीज आनी चाहिए। डेमोक्रेसी में आप देखो चीज़ें एक्सपीरियंस के साथ में नई नई डेवलप होती रहती हैं। आज अगर हम जिस फेडरलिज्म की बात कर रहे हैं जिसके मेन पिलर स्टेट्स हैं, उस पर टिका हुआ पूरा यूनियन है, तो उस केस में हम स्टेट्स को एक भी पिलर को कमज़ोर होते हुए अगर फील कर रहे हैं तो उसको बचाना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नहीं तो क्या होगा फिर, इकोनॉमिक फ्रीबीज जो है वो नुकसान दे देंगी। इवन जे एम कीन्स जिन्होंने मार्केट इकोनॉमी जब बर्बाद हुई थी तो उन्होंने अपनी तरफ से कहा था कि गवर्नमेंट को अपनी तरफ से एफर्ट लगाने चाहिए। उनका भी यही कहना था कि भाई जब तक थोड़ा बहुत अगर कुछ गलत हो ना तो तो इतना इशू नहीं है, पर अगर वो गलती बढ़ जाए ना तो हमें उसको कंट्रोल करना ज़रूरी है। तो सही तरीके से अगर हम प्रॉस्पेरिटी चाहते हैं पूरे देश की, एफिशिएंट मैनर में हमारी इकोनॉमी को कंटिन्यू करना चाहते हैं, तो ये जो फिस्कल डिजास्टर के रास्ते पे हम चल रहे हैं ना, फ्रीबीज बांट बांट के, इनको बंद करना ज़रूरी है। इस पर देखो न्यूज़ चैनल्स कई रिपोर्ट भी दे चुके हैं। तो ये था पूरा का पूरा अच्छा आर्टिकल था कि किस ट्रेजेक्ट्री पे अलग अलग स्टेट्स में वोट बैंक के नाम पर फ्रीबीज बांटे जा रहे हैं, कितना नुकसान हमें हो सकता है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है Fuller Care. देखो इस आर्टिकल में ये बताया जा रहा है कि अभी आपको पता है गुजरात के जामनगर में डब्ल्यू एच ओ की तरफ से इंडिया के साथ कोलैबोरेट करते हुए, और आप मेन तो डब्ल्यू एच ओ का रोल है, ठीक है, global centre for traditional medicine ये ओपन किया गया है, जिसमें हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने ये कहा कि भाई जो थेरेपेटिक अप्रोचेज ऑलरेडी चल रही है, जैसे एलोपैथ का हम ट्रीटमेंट लेते हैं, तो उसके साथ में ट्रेडिशनल मेडिकेशन या ट्रेडिशनल मेडिसिन सिस्टम, जिसमें हम आयुष डिपार्टमेंट या आयुष मिनिस्ट्री की हम बात करते हैं, जिसमें आयुर्वेदा, योगा, नेचुरोपैथी, यूनानी, सिद्धा, होम्योपैथी, इनकी हम बात करते हैं। तो इनको इंटीग्रेट करते हुए अगर हम हमारे मेडिकल सिस्टम को और ज़्यादा रोबस्ट बनाएं, और ज़्यादा स्ट्रेंथन करें, तो बहुत बेनिफिट होगा। इसमें मेन फोकस किस पे किया जा रहा है? Holistic care. कैसे कि आज भी हमारे देश में या ऑल ओवर वर्ल्ड अगर देखें तो 70 टू 80 परसेंट जो जो पॉपुलेशन है वो ट्रेडिशनल थेरेपीज़ पे ही डिपेंडेंट हो हैं। तो उस केस में अगर हम हमारी ट्रेडिशनल थेरेपीज़ को अगर हम प्रमोट करें, वो भी साइंटिफिक टेम्पर के बेसिस पे, अच्छे से रिसर्च हो, अच्छे तरीके से उनकी रेलेवेंस फाइंड फाइंड आउट की जाए, और जो एग्जिस्टिंग एलोपैथिक सिस्टम है जो कि बहुत ज़्यादा प्रेवलेंट है, उसके साथ में मिलकर के अगर ये काम करे सिस्टम, तो कितना बेनिफिट हो सकता है। आज आपको पता है कि जो आज जो मॉडर्न लाइफस्टाइल डिजीजेज हैं, जैसे डायबिटीज़, ओबेसिटी, ये सारी चीज़ किस पर डिपेंड कर रही है? ये हमारी लाइफस्टाइल पर बेस्ड है। ये बीमारियां हमारी ज़िंदगी के तरीके पर डिपेंडेंट है। तो उस केस में अगर हमारी जो ट्रेडिशनल मेडिकेशन सिस्टम है, ठीक है, मेडिकल सिस्टम है, उसका अगर यूज़ किया जाए तो योगा योगा क्या कहता है कि आपने अगर जितना भी कंज्यूम किया उतना आपने अगर जितना भी आपने कंज्यूम किया उसको आपने डाइजेस्ट कर लिया या फिर उसको डाइल्यूट कर दिया, तो फिर आपकी बॉडी एकदम हेल्दी रहेगी। तो ऐसे में हमें ज़रूरत है कि हम एक मेडिकल प्लूरलिज्म की तरफ बढ़ें, जिसमें एलोपैथ भी हो, आयुर्वेद भी हो, योगा भी हो, नेचुरोपैथी भी हो, सब। तो ओवरऑल अगर देखें तो हम एक कहते हैं ना हॉलिस्टिक अप्रोच की तरफ जाने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि वाकई में एक वेलकमिंग कदम है। हेल्थ केयर इकोसिस्टम की बात करें तो इसमें देखो नॉलेज बहुत चाहिए चाहिए होता है। ट्रेडिशनल हेल्थ केयर सिस्टम की बात करें तो उसमें तो नॉलेज बेस्ड ही सिस्टम हमारा चलता आ रहा है। इसके अलावा ज़रूरत क्या है कि हमें जो एक प्रैक्टिशनर्स हैं उनको प्रॉपर ट्रेनिंग देने की भी ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, जब तक मैन पावर स्ट्रॉन्ग नहीं होगा तब तक मेडिकल सिस्टम अच्छे से काम नहीं कर पाएगा। तो उस केस में प्रॉपर जो प्रैक्टिशनर्स हैं उनकी रिक्वायरमेंट भी है, और साथ में प्रैक्टिशनर्स जो ट्रेडिशनल मेडिकेशन में काम करते हैं, प्रैक्टिशनर जो कि एलोपैथी या जो मॉडर्न मेडिकेशन में काम करते हैं, उनके बीच में प्रॉपर कोलैबोरेशन भी आना चाहिए। अगर उनके बीच में प्रॉपर कम्युनिकेशन नहीं होगा तो फिर वो चीज़ें सक्सेसफुल नहीं हो पाएंगी जिन चीज़ों का टारगेट लेकर के ये सेंटर अभी डब्ल्यू एच ओ का ओपन किया गया है जामनगर गुजरात में। अब हमारे यहाँ पर अगर देखें तो डब्ल्यू एच ओ का डेटा ये कहता है कि हमारे यहाँ पर पैंसठ से सत्तर परसेंट पॉपुलेशन ऐसी है जो कि ट्रेडिशनल थेरेपीज़ को अपनी ज़िंदगी में यूज़ करती है। जैसे हम भी तो घर पे कुछ ना कुछ टॉनिक्स, कुछ ना कुछ तरीके से हम अब अपने आप को ठीक करते ही हैं। इसके अलावा आयुष मिनिस्ट्री जब से स्टैब्लिश हुई है तब से लेकर अभी तक छः गुना टर्नओवर बढ़ चुका है आयुष डिपार्टमेंट के। ठीक है जी। इसके अलावा तो ये तो हो गई सिल्वर लाइंस की, इसका मतलब हो गया कि हम बहुत अच्छी बातें कर रहे हैं, बहुत अच्छा काम हो रहा है। पर इसी के जस्ट उलट अगर विरोधाभास की हम बात करें, पैराडॉक्सिकली अगर हम कुछ और इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स को देखें तो वो शो करता है कि हमारी ट्रेडिशनल मेडिकेशन को लेकर के बहुत ज़्यादा मिस इन्फॉर्मेशन भी फैला दी जाती है। और उसके चलते आप देख सकते हो कि कई बार तो जो मेन लीडर्स हैं, फॉर एग्जांपल बाबा रामदेव की यहाँ पर एग्जांपल दिया हुआ है एडिटर के द्वारा, इनका ये कहना है कि इन्होंने विलीफाई किया एलोपैथिक सिस्टम को कि यहाँ पर कोरोना को ट्रीट करने में एलोपैथिक सिस्टम फेल हो गया और इसने बहुत ही इनएक्यूरेटली ट्रीट किया, जिसकी वजह से लोगों की, निर्दोष लोगों की जान चली गई कोरोना के चक्कर में। और उन्होंने फिर अपना खुद का एक प्रोडक्ट लॉन्च कर दिया और प्रोडक्ट लॉन्च करके कहा कि बोले ये बिल्कुल परफेक्ट है, ये सही कर देगा। बोले योग गुरु जैसे लोग अगर इस तरीके से एलोपैथिक सिस्टम जो कि अपने आप में बहुत कुछ सक्सेसफुली इंप्लीमेंट कर चुका है, बेशक ये क्यूरेटिव है, प्रिवेंटिव नहीं है, एलोपैथिक सिस्टम क्यूरेटिव है, पर फिर भी लोगों की जो लाइफ है उसको कंटिन्यू करने में अभी तक बहुत हेल्प कर चुका है। तो उस सिस्टम को बिल्कुल डिस्कार्ड करना ये कह के कि ट्रेडिशनल मेडिकेशन सिस्टम है वो ही केवल इसका सब्सटीट्यूट है, तो वो ठीक बात नहीं है। तो ऐसे में डॉक्टर्स या जो प्रैक्टिस करने वाले जितने भी इंडिविजुअल्स हैं, चाहे वो एलोपैथिक मॉडर्न मेडिकेशन सिस्टम हो या ट्रेडिशनल मेडिकेशन सिस्टम हो, उनके बीच में प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। ठीक है, एक साइंटिफिक मैनर में काम करना ज़रूरी है। हम ये नहीं कह सकते कि एलोपैथिक ड्रग्स और स्टेरॉइड्स जो दिए गए थे कोरोना के टाइम पे वो काम नहीं करते। सॉरी, वो काम करते हैं और वो कॉमन भी है। पर सवाल क्या है कि एक अंडरस्टैंडिंग जो हम चाहते हैं, हॉलिस्टिक जो हमारा सिस्टम बनाना चाहते हैं, उस सिस्टम को सही करने के लिए या बनाने के लिए हमें कोलैबोरेशन की ज़रूरत है। एक दूसरे मेडिकेशन सिस्टम को कॉम्प्लीमेंट करने के लिए हमें प्रमोशन की ज़रूरत है, ना कि वहाँ पर क्रिटिसाइज़ किया जाए और एक सब्सटीट्यूट के तौर पे आप ऑप्शन निकालो। क्योंकि कुछ चीज़ें आयुर्वेद की अच्छी है तो कुछ चीज़ें एलोपैथ की अच्छी हैं। ठीक है, कुछ चीज़ें यूनानी की अच्छी है, योगा तो परफेक्ट है ही अपनी जगह पे, योगा भी अपनी जगह पे परफेक्शन तब है जब आपकी बॉडी फिट हो। अब आप कह दो किसी को कि जी आ, आप पैर फोल्ड करके बैठो जबकि घुटनों में उनके दर्द है, तो वो चीज़ कैसे पॉसिबल हो पाएगी। तो सिचुएशन टू सिचुएशन आपको देखना पड़ेगा। ऐसे में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा 2020 में the National Commission for India System of Medicine Act 2020 लाया गया, पार्लियामेंट के थ्रू लाया गया ये, ठीक है। और इस एक्ट में फिर बाद में अमेंडमेंट भी लाया गया 2021 में। टारगेट था, मेजर ऑब्जेक्टिव था क्या कि क्वालिटी मेडिकल प्रोफेशनल्स प्रोड्यूस करना है जो कि हमारे ट्रेडिशनल सिस्टम को भी प्रमोट करें और साथ में जो एग्जिस्टिंग मॉडर्न मेडिकेशन सिस्टम है उसको भी हम साथ में लेकर के चलें। साथ में प्रॉपर रिसर्च भी की जाए, साइंटिफिक टेम्पर भी डेवलप किया जाए, जिससे कि हम हमारे लोगों को अच्छी हेल्थ केयर फैसिलिटी प्रोवाइड कर सकें। तो कहने का मतलब गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से पहले से काम कर रखा है, मतलब हमारी हमारे सिस्टम में। और अभी ये जो डब्ल्यू एच ओ का सेंटर ओपन किया जा, जा रहा है, इनॉग्रेट किया गया है जी सी टी एम जामनगर गुजरात में, तो बोलो ये दोनों मिलकर के जब काम करेंगे तो हमें आउटपुट आउटपुट डेफिनेटली अच्छा मिलेगा। साथ में साथ में जो ट्रेडिशनल मेडिकेशन में जो प्रैक्टिशनर्स हैं, ठीक है, जो डॉक्टर्स हैं, वैद्य जी हैं, वैद्य हैं, उनको सिंक्रोनाइज मैनर में काम करना चाहिए। किसके साथ में? मॉडर्न रिसर्च प्रोटोकॉल्स के साथ में, ठीक है। कि जहाँ पर सर्जरी की बात आए तो सर्जरी में चरक संहिता क्या कहती है, सुश्रुत संहिता क्या कहती है और मॉडर्न फैसिलिटीज़ क्या कहती हैं, ठीक है। तो उनके बीच में कहीं पर कॉम्प्लीमेंट्रिटी आ, आ जाए, एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करे, तो उससे बढ़िया और क्या चीज़ होगी। तो वो एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग की ज़रूरत है हमें, ठीक है। तो देखो रेगुलेटरी बॉडी स्टैब्लिश हो प्रॉपर, और जी सी टी एम के जो इनिशिएटिव्स हैं उनके लिए प्रॉपर प्रोफेशनल्स हमारे पास में अवेलेबल हो, एक्सपर्ट्स अवेलेबल हो, तब जाकर के जो एनविसाज्ड आइडिया है ये कंप्लीट हो पाएगा। तो ये अच्छा आर्टिकल था। और इस तरीके से ये जो जी सी टी एम सेंटर जो खोला गया है, ठीक है, Global Centre for Traditional Medicine, तो इसमें देखो आप, इसमें हमने editorial भी, editorial हो गया हमारा, एक्सप्लेन भी हो गया, न्यूज़ भी हो गई, तो ये हमारा होलिस्टिकली कवर्ड है ये टॉपिक, इसमें कुछ बचना नहीं चाहिए आपका। आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है Unsung Dalit Women Heroes. Article को लिखा गया है अदिति नारायणी पासवान जी के द्वारा। देखो इस आर्टिकल में एग्जाम्पल ही एग्जाम्पल भरे पड़े हैं, ठीक है, जो आपको सूटेबल लगे वो नाम आप लिख लेना। और जब कभी भी विमेन एम्पावरमेंट की बात आए तो हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव से आप उठा करके उठा करके फिर उस कंटेंट को तैयार कर सकते हो, बढ़िया, ठीक है। तो इनका ये कहना है कि अभी हमने one thirty first birth anniversary observe की बाबा साहेब अंबेडकर जी की। इसमें अगर हम देखें जो कि एक दलित लीडर लीडर थे, पर इन्होंने हमेशा से कोई ऐसा नहीं कि केवल दलित पॉइंट की ही बात की, इन्होंने अपनी तरफ से सोसाइटी में पॉलिटिकल, इकोनॉमिकल और सोशल तीनों एस्पेक्ट्स में एम्पावरमेंट की बात की। और उसमें ये भी कहा कि केवल और केवल मैन नहीं, मैन एंड वुमेन दोनों को इक्वल राइट मिलने चाहिए।
तो इस पॉइंट से ही यहाँ पर राइटर अपना पिक ले रही हैं, वो है कि वुमेन की जब इन्होंने बात कर दी तो इस केस में हम हमारी पॉपुलेशन के हाफ पार्ट को हम बिल्कुल भी इग्नोर नहीं कर सकते, और उन वुमेन, वो वुमेन जो कि दलित कम्युनिटी से बिलोंग करती थी और उन्होंने हमारे पास्ट में कितना ज़्यादा कंट्रीब्यूशन दिया है, उनको रिकग्निशन ना मिले, बोले ठीक बात नहीं है। बस उसी चीज़ को यहाँ पर पिक किया जा रहा है राइटर के द्वारा। इनका ये कहना है कि हमारे हिस्टोरिकल और कल्चरल नैरेटिव्स की अगर बात करें तो वहाँ पर जो वुमेन का कंट्रीब्यूशन पर्टिकुलरली कौन से सेक्शन से, जो मार्जिनलाइज सेक्शन से बिलोंग करती है, जो चाहे फिर वो गरीब परिवार परिवारों से हो, दलित कम्युनिटी से बिलोंग करे, लोअर कास्ट से बिलोंग करे, ठीक है, उन लोगों, उन वुमेन को बहुत कम रिकग्निशन मिला है। और आज भी हमारी सोसाइटी में सबसे ज़्यादा वल्नरेबल अगर कोई सेक्शन है तो वो कौन है? मार्जिनलाइज सेक्शन की वुमेन, ठीक है, उनको सबसे ज़्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ता है, ठीक है। तो ऐसे में हमारी सोसाइटी कैसी रही है, हमारी अप्रोच क्या रही है, हिस्टोरिकल और कल्चरल नैरेटिव जो भी किए गए, किताबें लिखी गई, स्टोरीज़ बोली गई, या फिर जो भी फोकलोर्स हैं, स्टोरीज हैं, उनमें प्रमोशन ज़्यादातर किसका, किस पे बेस्ड है, एंडोस एंड्रोसेंट्रिक, दैट मीन्स मैन पे ज़्यादा ध्यान दिया गया है वुमेन के कंपैरिजन में। तो ऐसे में एक तो मेल फोकस्ड, एक डोमिनेंट कास्ट फोकस्ड ज़्यादा फोकस रहा, इस वजह से अल्टीमेटली नुकसान किसको रहा, या फिर जो अनरिकग्नाइज्ड हीरोज़ थे पास्ट के वो रह गए दलित, और दलित में भी कौन, दलित वुमेन। तो यहाँ पर हमें ज़रूरत है कि उनकी ब्रेवरी, उनका क्या कंट्रीब्यूशन हमारी सोसाइटी में रहा, वो हम आइडेंटिफाई करें, रिकग्नाइज करें। शुरुआत होती है रामायण में सबरी, जो कि भील कम्युनिटी से बिलोंग करती थी, तो उन्होंने कितना ज़्यादा अपनी तरफ से एक एग्जाम्पल दिया एक्सेप्टेंस का, सेल्फलेसनेस का, एक अनकंडीशनल लव का टुवर्ड्स लॉर्ड रामा, ठीक है। इसी तरीके से आज आप देखो उनको भजनों में, पोइम्स में, इनमें हम याद भी करते हैं। एग्जैक्टली यही चीज़ अगर हम देखें तो माहर कास्ट से एक वुमन जिनका नाम अ, संत निर्मला और सायराबाई, उन्होंने भी इसी तरीके का कंट्रीब्यूशन दिया और उनका टारगेट क्या था कि हिंदू ऑर्थोडॉक्सी जो है उसको ठीक किया जाए, क्योंकि जो प्रॉब्लम हिंदू सोसाइटी में चल रही है उनको करेक्ट करने के लिए ये दलित कम्युनिटी से आने वाली वुमेन वुमेन ने अपनी तरफ से आवाज़ उठाई। ऐसे ही नंगेली, इन्होंने भी ब्रेस्ट टैक्स के खिलाफ में अपनी आवाज़ उठाई थी। ये वो टैक्स था जब लोअर कास्ट की कोई भी वुमेन अगर अपने ब्रेस्ट को कवर करती तो उनको टैक्स देना पड़ता था। तो ऐसे में जो नंगेली थी इन्होंने क्या किया, अपना एक ब्रेस्ट काट करके और टैक्स, टैक्स ऑफिसर्स थे उनको ले जा करके दे दिया, लो पकड़ो भाई तुम, ठीक है जी। और फिर बाद में आवाज़ उठाई कि आपको अपनी खुद का, कहते हैं ना कि खुद की जो बॉडी पार्ट है उनको कवर करने का सबको अधिकार है। तो इस तरीके से कम्युनिटी में जो माहौल बना हुआ था कि भाई दलित कम्युनिटी से या फिर लोअर कास्ट से बिलोंग करने वाली जो वुमेन है उनको उनके बॉडी पार्ट को कवर करने का राइट भी नहीं था, इवन उसका भी उनको टैक्स देना पड़ता था, तो उसके खिलाफ उन्होंने सीधी आवाज़ उठाई। हर एक सेक्शन अगर हम देखें हमारी सोसाइटी का तो वहाँ पर सोशल और पॉलिटिकल लिबरेशन की बात की जाती है। देखो जब फ्रीडम स्ट्रगल की हम बात करें तो वहाँ पर भी कम कोई लीडरशिप का एग्जाम्पल नहीं मिला है हमें दलित वुमेन्स की तरफ से। जैसे अगर हम देखें कुयली, कुयली जो कि वेलु नाइचार, ठीक है, आपके उन कुयली जो कि क्वीन थी कहाँ की, शिव शिवगंगा तमिलनाडु, ठीक है, कुयली नाम है, क्वीन रही कहाँ की, शिवगंगा तमिलनाडु की, और उन्होंने वेलु नाइचार आर्मी जो थी उसको कमांड किया, ठीक है। और आप देखो वो दलित वुमेन थी जिन्होंने ब्रिटिशर्स के खिलाफ में लड़ाई की थी 1780 में, तो कुयली का एग्जाम्पल भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी तरीके से आप नेक्स्ट एग्जाम्पल ले सकते हो जलकरी बाई। जलकरी बाई जो कि फियरलेस दलित वॉरियर थी, इन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। 1857 का जो फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस था हमारा, जब हमने अंग्रेज़ों के खिलाफ में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की थी, उसमें आप देखो ये जो जलकरी बाई जो थी, इन्होंने रानी लक्ष्मीबाई, झांसी की जो रानी लक्ष्मीबाई थी, उनको बहुत सपोर्ट किया था। इसके अलावा उज आप देखो लखनऊ उजी, लखनऊ में आप देखो यहाँ पर उजी राव में बोर्न एक लेडी जिनका नाम है उदा देवी, उन्होंने भी अपनी तरफ से बेगम हजरत महल की बहुत हेल्प की थी, वो भी दलित वुमेन ही थी। तो आप देखो अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति, इसके अलावा 1780 में ब्रिटिशर्स के खिलाफ आवाज़ उठानी, इन दोनों में अलग-अलग, एक तरफ तो 1780 में कुइली और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में रान झांसी की रानी की सपोर्ट तो करने वाली लेडी थी वो थी जलकरी बाई जो कि दलित वॉरियर थी। इसके अलावा इधर आप देख सकते हो उदा देवी, ठीक है, इन्होंने भी अपनी तरफ से 1857 का ये जो रिवॉल्ट था उसमें बेगम हजरत महल की हेल्प की थी। तो आप देखो कितना important contribution Dalit women warriors का हमें मिला हुआ है। फिर बात आ जाती है सोशल रिफॉर्मर्स की। सोशल रिफॉर्मर्स में सावित्रीबाई फूले का नाम ना आए मतलब ही नहीं बनता। तो ऐसे में एजुकेशन की बात करें तो दलित एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए इन्होंने अठारह सौ सत्तावन में नौ लड़कियों को लेते हुए एक स्कूल खोली। फिर टाइम बीतता है, तीन साल बाद में अठारह सौ इक्यावन में इन्होंने तीन स्कूल खोल दी और उनमें लगभग 150 स्टूडेंट्स हो गई थी उनके पास में। फिर आप देखो टाइम बीतता है और वो अपनी एक दोस्त फ़ातिमा शेख के साथ मिलकर के एटीन उसी दरमियान 1849 में एक और स्कूल स्टार्ट कर दिया जिसका नाम क्या था, द महिला सेवा मंडल। कब 1852 तक इन्होंने औरतों, आप देखो कि औरतों में अवेयरनेस फैलाने के लिए और कदम उठाए, जैसे कि बाल हत्या प्रतिबंधक गृह ये ओपन किया गया, जिसमें क्या था, कोई भी अगर विधवा है या फिर रेप सर्वाइवर है तो उनको अपने बच्चों को डिलीवर करने का पूरा अधिकार देना कि अपने बच्चों की बच्चों को पैदा भी करे और उनको पाले पोसे, उसके लिए भी बाल हत्या प्रतिबंधक गृह भी ओपन किया सावित्रीबाई फूले ने। इसी तरीके से रानी रश्मोनी, ठीक है, ये काई ये काई बर्ता कास्ट कम्युनिटी से बिलोंग करने वाली लेडी, इन्होंने भी सती प्रथा और चाइल्ड मैरिज के खिलाफ में बहुत ज़बरदस्त आवाज़ उठाई। और साथ में आप देखो कि लोअर कास्ट के लोगों के साथ में जो भी अत्याचार होता था उसके खिलाफ में भी इन्होंने अपनी तरफ से आवाज़ उठाई। इवन पॉलीगेमी कि एक पति और बहुपत्नीवाद, तो उस चीज़ को, उस चीज़ के खिलाफ भी कंपनी में आवाज़ उठाई कि भाई कैसे भी करके कंपनी, ईस्ट इंडिया कंपनी का रूल चल रहा था, तो इन्होंने आवाज़ उठाई कि भाई इस चीज़ को भी बंद करो, ठीक है। तो ये भी आप नाम याद रखोगे, रानी रश्मोनी, ठीक है। सावित्रीबाई फुले हो गई, ये सोशल रिफॉर्मर्स का कैटेगराइजेशन में हम पढ़ रहे हैं। इसी तरीके से एक और लेडी जिनका नाम है मुआलुर रामा रामा मिर्थम अमियार, इन्होंने भी अपनी तरफ से लड़ाई कंटिन्यू की देवदासी सिस्टम। आपको पता है देवदासी सिस्टम साउथ इंडिया में बहुत ज़्यादा प्रेवलेंट था, जिसमें ये था कि मंदिरों में जो भी लड़कियां होती थी उनको वहाँ पर अपनी देवदासी मतलब भगवान की सेवा में काम करना होता था, जिनका बहुत ही ज़्यादा सेक्सुअल एक्सप्लॉइटेशन भी होता था, बहुत परेशानियाँ उनको देखनी पड़ती थी। तो इन्होंने अपनी तरफ से देवदासी रोकने के लिए एक नोवेल तक भी लिखा था, एक फिक्शनल सीरीज़ भी लिखी थी जिसका नाम है दमयंती, ठीक है। अब आप देखो कितना ज़्यादा कंट्रीब्यूशन यहाँ पर अलग-अलग लेडीज़ का रहा है। इसी तरीके से दक्षयानी वे, वेलायुद्धन, ये भी first and only Dalit women थी जो कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में 1946 में इलेक्ट होकर के आती है, ठीक है। तो आप देख लो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को बनने में भी दलित वुमेन का कितना इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन रहा हुआ है। और आप देखो ये प्रोविजनल जो पार्लियामेंट बनी थी 1946 से 1940, 1952 फर्स्ट इलेक्शन से पहले तक की जो पार्लियामेंट थी उसमें ये मेंबर के तौर भी थी। साथ में इनका कंट्रीब्यूशन सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो गांधी जी की लीडरशिप में हुआ और गांधी जी ने जो सत्याग्रह किए थे उनमें भी बहुत इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन दिया था दक्षायणी वेलायुधन। अब आ जाओ आगे ब्रेवरी की बात करें तो दलित वुमेन जिनको सही तरीके से सही शब्दों में नरेट ही नहीं किया गया। महाराष्ट्र में हमने महाराष्ट्र में कई ऐसी राइटर्स हैं जिन्होंने कुछ रिकग्निशन दिया, जैसे शांताबाई कांबले, इसी तरीके से मल्लिका अमर शेख, इसी तरीके से कुमुद पावदे सोने, इस तर सॉरी कुलुद, कुमुद पावदे, इन्होंने मिलकर के कुछ दलित फेमिनिज्म पर अपनी स्टोरीज़ में मेंशन किया है कि वाकई में कितना कंट्रीब्यूशन रहा है। सिमिलरली तमिलनाडु की बात करें तो कुछ राइटर्स जैसे कि बामा, पी सिवा, सिवाकामी, इन्होंने भी एक्सप्लोर किया कि कितना डिस्क्रिमिनेशन का सामना करना पड़ा, ठीक है। इसके अलावा भी उर्मिला पवार, मीनाक्षी मून, इन्होंने भी दलित, दलित वुमेन का जो कंट्रीब्यूशन था, जो इनकी लाइफस्टाइल थी या जो भी इनकी जो परिस्थितियाँ थी, बहुत बुरी परिस्थितियाँ, उनको हाईलाइट किया। मतलब ये कि दलित वुमेन को रिकग्निशन मिलना बहुत वीक मतलब इतना ज़्यादा हाईलाइट नहीं हो रहा था जितना कि अभी रिसेंट टाइम में इन कुछ राइटर्स ने अपने द्वारा लिखी हुई बुक्स में हाईलाइट किया है, ठीक है। इसी तरीके से दलित वुमेन लाइक दुलारी देवी या फिर मायावती, मायावती आप जानते हो दलित कम्युनिटी से बिलोंग करती है और चार बार यूपी की चीफ मिनिस्टर बनी, क्योंकि उनके पास इंजीनियरिंग, सोशल इंजीनियरिंग स्किल्स थी कि कैसे लोगों से डील किया जाता है, ठीक है, और एक कन्विक्शन भी खुद का कि हाँ मुझे मेरा काम करना ही है कैसे भी करके। तो वो वाली चीज़ हर एक इंडिविजुअल में होती है। बस वही चीज़ है कि आप कैसे सोसाइटी में जो सिस्टम चल रहा है, जिसको हायरार्किकल स्ट्रक्चर हम बोलते हैं, उस हायरार्की को हम कैसे ब्रेक कर सकते हैं, कैसे उसमें रिफॉर्म्स ला सकते हैं। जहाँ पर भी रिफॉर्म्स आए हैं वहाँ पर टैलेंट निखर के आया है, और अभी भी जहाँ पर हायरार्की के चंगुल में फंसी है दलित वुमेन, बोलो उनको इतना अपॉर्चुनिटी मिल नहीं रही है। तो रिलीजन, कास्ट, जेंडर और पॉलिटिक्स, इन चारों सेगमेंट्स में ज़रूरत है कि जो एक गैप क्रिएट हो रखा है, ठीक है, मैन एंड वुमेन में, उसको करेक्ट करना बहुत ज़रूरी है। तो दलित में भी दलित वुमेन का जो रोल है वो आज हमने देख लिया यहाँ पर अच्छे से पूरा। तो ये एग्जाम्पल्स है ना कि जितने भी, ये लास्ट वाला आर्टिकल पैराग्राफ है, इसमें तो आपको लगे तो केवल एक मायावती वाला एग्जाम्पल आप पिक कर लेना, बाकी नाम बहुत सारे हैं। बाकी जितने भी एग्जाम्पल्स हैं वो नाम आप याद रखोगे, एक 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 लाइन इंपॉर्टेंट है ये मान के चलो, क्योंकि आपकी हेल्प कर देंगे वुमेन एम्पावरमेंट, मार्जिनलाइज या वल्नरेबल सेक्शन की वेलफेयर के लिए। तो कितने एग्जाम्पल्स आपके पास में हो जाएंगे, ठीक है। तो आज डिस्कशन में इतना ही है। Thank you very much.